Hey guys, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम एक और प्रोग्राम बनाएंगे। पहले तो मैं याद दिला दूं, हम बात कर रहे थे अपने पाइथन कोर्स के बारे में और ये हमारे पाइथन कोर्स का 40 Tutorial है, 4040, ठीक है। तो इससे पीछे के ट्यूटोरियल्स आप मेरे चैनल पर जाकर एक प्लेलिस्ट है complete python कोर्स के नाम से, वहाँ से जाकर एक बार एक्सेस कर लीजिए तो आपको ये ट्यूटोरियल और अच्छे से समझ आ जाएगा। नहीं तो अगर आपको छोटे-मोटे कॉन्सेप्ट्स आते हैं तो ये ट्यूटोरियल तो आपको वैसे ही बहुत अमेजिंग तरीके से समझ आएगा, क्योंकि मैं बहुत डीप लर्निंग पर ध्यान देता हूँ। ठीक, तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले यूज़र से एक इनपुट कराएंगे, नेम। फॉर एग्जांपल यूज़र ने नेम डाला nishant, ठीक है, और उस nishant में क्या होगा, हम यहाँ प्रिंट करा देंगे उसके जो वर्ड्स हैं ना नेम के, उसके काउंट प्रिंट करा देंगे। फॉर एग्जांपल आप देखिए जो nishant का ये, अगर nishant डाला तो ये आउटपुट आएगा। तो इस प्रोग्राम में क्या हो रहा है, जैसे कि nishant में दो बार वर्ड करेक्टर आ रहा है तो दो बार लिखा हुआ आ गया, आई एक बार आ रहा है तो एक बार आ गया, एस एक बार आ रहा है तो एक बार आ गया। तो इस प्रोग्राम को आप किस तरह बनाएंगे ये मैं आपको अच्छे से सिखा दूंगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए इस प्रोग्राम को बनाते हैं। सबसे पहले तो इसे स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं थोड़ा सा उसके, ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। तो यहाँ पर सबसे पहले एक वेरिएबल लेंगे नेम, और उस नेम के अंदर एक इनपुट कराएंगे। इनपुट में क्या कराएंगे, सबसे पहले एक मैसेज लिखेंगे, enter your name. Enter your name जो हम कर देंगे यहाँ पर, तो उसके बाद में क्या होगा, सबसे पहले हमें एक वेरिएबल बनाना होगा i equal to zero, उसे हमने इनिशियलाइज कर दिया ज़ीरो से। क्यों? क्योंकि यहाँ हम while loop की बात करेंगे और while loop में हमें स्टार्टिंग पॉइंट देना होता है, जो हमने दे दिया i equal to zero, ठीक है। तो हमें करना क्या है, ये जो है हमारा नेम, फॉर एग्जांपल यहाँ पर जैसे हमने एक एग्जांपल लिया नेम के लिए nishant, N I S H A N T, ठीक है। तो यहाँ nishant हो गया nishant. तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इस एन को पकड़ना है, उसके बाद आई को पकड़ेंगे, फिर एस को पकड़ेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, इस एन को पकड़ेंगे, देखेंगे एन कितनी बार है, तो उस काउंट को फिर प्रिंट कर देंगे। बहुत सिंपल है, कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं है, बस थोड़ा सा ध्यान देना होगा। यहाँ क्या करेंगे, लूप चलाएंगे। कब तक चलाएंगे, i is less than जो हमारा नेम है, तो नेम की जो लेंथ है उसके कम तक चलाएंगे। क्यों? क्योंकि हमें एन को पकड़ना है, उसके बाद आई को पकड़ना है और टी तक पकड़ेंगे, उसके बाद हमें कुछ नहीं करना। तो इतना ही लूप चलाना है हमें, ठीक है। तो ये हो चल गया हमारा लूप। और लूप चलने के बाद में यहाँ एंटर किया, और एंटर करने के बाद में एक प्रिंट स्टेटमेंट दे देंगे, और प्रिंट स्टेटमेंट में हम क्या लिख देंगे, सबसे पहले एक एफ स्ट्रिंग देंगे, ठीक है। और यहाँ पर हमें दो प्लेस होल्डर्स देंगे, दो प्लेस होल्डर्स।
क्यों? क्योंकि पहले प्लेस होल्डर में तो हमारा करेक्टर आएगा और दूसरे प्लेस होल्डर में हम यहाँ लिख देंगे जो उसका काउंट है। अब वो डायरेक्ट तो आएगा नहीं, उसके लिए हम कैलकुलेशंस करेंगे थोड़ा। कैलकुलेशन क्या, पहले तो उस वर्ड को पकड़ते हैं। किस तरह पकड़ेंगे? नेम का जो कैरेक्टर है फर्स्ट टाइम पे जीरो वाले को पकड़ेंगे, उसके बाद फिर वन वाले को, उसके बाद फिर टू वाले को। तो उस चीज़ को हम छोड़ देंगे आई के ऊपर, क्योंकि आई की वैल्यू इस टाइम पर जीरो है, नेक्स्ट टाइम पर वन होगी, उससे नेक्स्ट टाइम पर टू होगी, उससे नेक्स्ट टाइम पर थ्री होगी। ठीक है, तो नेम आई लिख दिया, तो यहाँ कैरेक्टर आ गया। अब क्या करेंगे, उस कैरेक्टर को फाइंड करेंगे कि उसका काउंट कितना है। हमें किसमें से फाइंड करना है? नेम में से, नेम डॉट काउंट, नेम में से हमें काउंट करना है। क्या काउंट करना है? नेम का जो कैरेक्टर है, नेम का जो आई कैरेक्टर है, ये ये चीज़ है ना, ये ये हमें यहाँ पर फाइंड करना है, तो ये हमने यहाँ फाइंड कर दिया। ठीक है, और उसके बाद क्या करेंगे, i plus equal to one कर दिया और इसे रन करें तो गाइज आपको रिजल्ट काफ़ी हद तक मैच करता हुआ मिलेगा, बट रिक्वायर्ड आंसर आपको अभी नहीं मिलेगा। जो आप चाहते हैं वो आपको अभी नहीं मिलेगा, उसमें कुछ गलती है, उस गलती को मैं अभी सही कराऊंगा। यहाँ nishant लिखा तो देखिए एन का काउंट बता दिया टू, आई का काउंट बता दिया वन, एस का काउंट बता दिया वन। ये सब यहाँ तक सही था जब तक हमने ये नहीं देखा था एन इक्वल टू टू। यार एक कॉपी वैल्यू देख रहा है, देख लो इसने एक बार बता दिया टू, ठीक है, हमने एक बार में सुन लिया, हम इतने समझदार हैं, हमने एक बार में देख लिया, समझ लिया, तो ये दोबारा हमें क्यों बता रहा है कि एन दो बार आ रहा है। हम चाहते हैं कि हमें एक बार ही दिखाए जिससे कि हमारा प्रोग्राम अच्छा प्रोग्राम कहलाए। ठीक है, तो इस चीज़ के लिए हम क्या करेंगे, एक कंटेनर बनाएंगे storage, storage S T O R A G, ठीक है, तो स्टोरेज हमने एक बनाया। इस स्टोरेज हाउस में हम रखेंगे क्या, जैसे कि सबसे पहले हमारा करेक्टर गया एन, तो उस एन को हम यहाँ लिख लेंगे और एन के यहाँ आने के बाद में नेक्स्ट टाइम पे जो करेक्टर जाएगा तो देखेंगे क्या इस स्टोरेज हाउस में हमारा वो करेक्टर है। अगर वो करेक्टर नहीं होगा, अगर वो करेक्टर होगा तब तो हम कुछ नहीं करेंगे, अगर नहीं होगा तो हम उसकी जो काउंटिंग वगैरह वो सब शो कर देंगे और उस जो अलग दूसरा करेक्टर होगा उसे हम यहाँ कर देंगे। तो कुल मिलाकर लास्ट तक आते आते यहाँ सारे करेक्टर्स आ जाएंगे। ठीक है, तो ये देखेंगे हम किस तरह करेंगे इस चीज़ को। यहाँ सिंपल है, कुछ नहीं करना। इस स्टोरेज के अंदर हमें कंडीशन लगानी है सबसे पहले, इफ अगर जो हमारा आ, अगर जो हमारा क्या चीज़, हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, इफ जो हमारा कैरेक्टर है नेम की जो आईथ पोजीशन वाला कैरेक्टर है एक सेकेंड, नॉट इन, अगर वो नहीं है, किसमें नहीं है, स्टोरेज, वो हमारे स्टोरेज के अंदर नहीं है, तो उस कंडीशन में भैया ये सारा काम कर देना, ठीक है। तो ये सारा काम कर दिया, बट एक काम और करना भाई, एक काम और करना है, क्या करना है, ये सारा काम करने के बाद में इस स्टोरेज हाउस में इस करेक्टर को भेज दो, ताकि नेक्स्ट टाइम पे ऐसा कोई करेक्टर आए तो हम उसे पकड़ लें, कर दें उसे धप्पा, ठीक। तो storage, storage plus equal to जो हमारा करेक्टर है नेम आई। अगर आप इसे रन करेंगे तो बिलीव मी गाइस कि आपका जो रिजल्ट है बिल्कुल रिक्वायर्ड आने वाला है, मज़ा आ जाएगा आपको देख करके। ये रहा, सबसे पहले तो नाम डाल देते हैं, थोड़ा बड़ा डाल, पहले nishant गुप्ता, तो nishant गुप्ता लिखा तो कुछ गड़बड़ है, अच्छा ठीक है, मुझे ध्यान आ गया क्या गड़बड़ है, थोड़ी सी एक मिस्टेक, अ, हो जाती है। यहाँ क्या करेंगे, हमें आई का इंक्रीमेंट हर बार करना है, चाहे वो स्टोरेज हाउस में हो चाहे ना हो, क्योंकि हमें आई की वैल्यू को हर बार बढ़ाना है, हमें लूप से डील करना है, ठीक है। तो यहाँ इसे ओके करेंगे और ओके करने के बाद में हम वापस डालते हैं nishant गुप्ता, ठीक है। तो यहाँ आप देखोगे हमारा इसने बताया एन इक्वल टू टू, और ए के बाद में इसे दोबारा बताया, बताना था बट इसने नहीं बताया, क्यों? क्योंकि हमने उसे कैंसिल कर दिया। हम समझदार हैं, हमने इसे बोला सिर्फ एक बार बताओ, ठीक है। तो हमारा प्रोग्राम एकदम बेहतरीन तरीके से बन गया है। तो गाइज मेरे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करो और कमेंट आप करो यार, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो भी कमेंट करो, वीडियो अच्छी नहीं लगे तो भी कमेंट करो, ठीक है। तो आई होप गाइज कि आपको ये कॉन्सेप्ट तो समझ आ गया होगा, मैंने बहुत अच्छे से समझाया है कॉन्सेप्ट। और मेरे प्लेलिस्ट को अच्छे से जाके विजिट कर लो, उस प्लेलिस्ट के अंदर ऐसे काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स हैं अमेजिंग, जहाँ से आप अच्छे से इन सारी चीज़ों को सीख सकते हैं। आई होप गाइज कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ से उसे लाइक कर दो। मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे प्लीज़ से सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। And thanks for watching guys.